राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। uttar pradesh, Uttarakhand, बिहार समेत कई राज्यों में पारा लगातार गिर रहा है। साथ ही कुछ जगहों पर कोहरा भी बढ़ता जा रहा है। मौसम विभाग आने वाले दिनों में तापमान के और गिरने की चेतावनी जारी कर चुका है। कड़ाके की सर्दी के बीच लोग अलाव और हीटर के जरिए राहत पाने में लगे हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर में अगले 24 घंटे में शीतलहर की स्थिति जारी रह सकती है। इसके अलावा लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, पश्चिमी राजस्थान, मध्य प्रदेश में भी कड़ाके की सर्दी जारी रहेगी। ऐसे में पूर्वी और मध्य भारत में मिनिमम टेम्परेचर दो से तीन डिग्री तक गिरावट आ सकती है। मौसम विभाग की तरफ से पुनः अनुमान के अनुसार देश के कई हिस्सों में बारिश की भी संभावना जताई गई है। ऐसे में अंडमान और निकोबार आइलैंड समेत कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है और जो आम लोगों को परेशानियों को और ज्यादा बढ़ा सकती है। वहीं बिहार, मणिपुर, Uttarakhand के कई इलाकों में कोहरे के छाए रहने की आशंका भी जताई गई है। तो ऐसे में श्रीनगर से दिल्ली तक सर्दी का सितम पूरे उत्तर भारत में लोग झेल रहे हैं और लोगों को तमाम दिक्कतें तो हो रही हैं उत्तर भारत में, क्योंकि इस समय कड़ाके की ठंड पड़ रही है।